Friends, welcome to Agri Empire. आज आपको मैं पी वाई क्यूज़ जो है कराने वाला हूँ जी आपकी आने वाली M P P A T 2000 परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आपको 2022 का जो है प्रीवियस ईयर्स का पेपर कराने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको पिछले साल का पेपर जो करना बहुत ही लाभदायक रहता है आपके लिए। वैसे तो आपको ये पेपर हमेशा क्या है, थोड़ा आधा या फिर आपका फुल जब सिलेबस हो जाए तभी करना चाहिए, पर आप इन्हें अभी से करते हैं तो आपकी जो है पहले से ही एमसीक्यू में पकड़ हो जाएगी, जिससे कि आप परीक्षा में ज़्यादा अच्छे से स्कोर कर पाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ फ्रेंड्स, देखते हैं एग्रीकल्चर शब्द किस भाषा से लिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लैटिन। एग्रीकल्चर शब्द जो है लैटिन भाषा से लिया गया है। कल्चर शब्द जिसके पीछे लगा रहता है लैटिन से लेते हैं, ग्रीक है ना, जिसमें ग्रीक भाषा का आपको मैं ट्रिक बता देता हूँ। ग्रीक भाषा जिसमें नोमी लगा रहता है, है ना, जिस शब्द के पीछे नोमी लगा रहता है वो ग्रीक भाषा का होता है। तो ध्यान रखना, कल्चर जिसमें लगा रहे लगा रहेगा वो लैटिन का रहता है, और नोमी और लॉजी है ना, नोमी और लॉजी जिसमें लगा रहेगा वो ग्रीक का रहेगा। तो आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है, हरित क्रांति मुक्तः संबंधित है। तो हरित क्रांति मुक्तः किससे संबंधित फ्रेंड्स? तो जो है आलू उत्पादन से, क्या कि चावल और गेहूं उत्पादन से, तो मुक्तः है चावल और गेहूं उत्पादन से। अगर आपको ऑप्शन में केवल चावल दे तो आप चावल भी लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है फ्रेंड्स गेहूं और चावल दिया है। तो अगर आपको गेहूं या चावल अकेले सिंगल ऑप्शन में दे तो आपको गेहूं और चावल लगाना है, और अगर आपको अलग-अलग ऑप्शन में गेहूं और चावल दोनों दे दे तो आपको गेहूं लगाना है, गेहूं, क्योंकि उस समय फ्रेंड्स जो है हरित क्रांति में, ग्रीन रेवोल्यूशन में जो है गेहूं पर ज़्यादा जोर दे, ज़्यादा जोर दिया गया था, है ना। तो आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है। भारत में हरित क्रांति के जनक हैं दोस्तों एम एस स्वामीनाथन, है ना, M S Swaminathan. M S का फुल फॉर्म क्या है, आप ये कमेंट करके मुझे बताएंगे कि एम एस का फुल फॉर्म क्या है एम एस स्वामीनाथन में। तो इसका है भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है, एम एस स्वामीनाथन। विश्व में अगर आपसे पूछे तो डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग। ये क्या है, बेसिक से क्वेश्चन आते हैं एम पी पी ए टी में, आप देख रहे हो यहाँ पर इनकी कोई वैल्यू नहीं है, बेसिक से क्वेश्चन हैं, हरित क्रांति सब जानते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दो, दोस्तों, भारत में मुख्य खाद्य फसल है। भारत में मुख्य खाद्य फसल क्या है दोस्तों? जो है चावल, जो है भारत में मुख्य खाद्य फसल है, राइस, है ना, राइस जो है भारत में मुख्य खाद्य फसल है। अगर विश्व की बात करी जाए, विश्व में बात करी जाए तो विश्व में मक्का जो है प्रमुख खाद्य फसल है, बाकी भारत में राइस आएगा। आगे बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं यहाँ एग्रोनॉमी शब्द किस भाषा से या किस भाषा का शब्द है ना। तो मैंने आपको यहाँ पहले ही बता चुका हूँ, इसकी चर्चा पहले हो गई, नोमी या लॉजी, है ना, यहाँ पे लिखा है नोमी, लिखा है नोमी आया है ना पीछे, तो नोमी किस भाषा का है, ग्रीक भाषा का है। तो इसका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, छठवें में, सोयाबीन फसल मुख्य रूप से किस राज्य में उगाई जाती है? सोयाबीन फसल मुख्य रूप से किस राज्य में उगाई जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। ये फैक्ट वाले क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप इनको अभी से मत पढ़ें, अभी आप इनको लास्ट के टू मंथ्स में या फिर लास्ट के एक है ना वीक में जो है आप इन्हें कवर करें तो आपका ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोयाबीन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होती है? तो उत्पादन किसके, प्रोडक्शन किसके मामले में होता है? तो मध्य प्रदेश में होता है। तो देखते हैं अब है ना नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2020-21 में राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान कितना रहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस दशमलव नौ प्रतिशत इसका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कौन सी व्यवसायिक फसल है? भारत में कौन सी व्यवसाय, व्यवसायिक का यहाँ मतलब है कि कौन सी फसल से मुख्यतः व्यवसाय किया जाता है। बहुत बड़ा व्यवसाय किस फसल का है? तो देखते हैं तंबाकू का, जी हाँ है, सरसों का भी है, जूट का भी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिसमें ए बी सी तीनों रहेंगे तो है ना, डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। डी में A B three, A B one two three तो तीनों है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का। आगे देखते हैं, पीली क्रांति संबंधित है। तो पीली क्रांति किससे संबंधित होती है दोस्तों? तेल है ना, तेल वाले जो तेलीय पदार्थ है उससे जो है पीली क्रांति संबंधित होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा ना, तेल उत्पादन से, ऑयल प्रोडक्शन। आगे बढ़ते हैं, सन 2020-21 में भारत का खाद्यान्न उत्पादन रहा है। सन 2020-21 में भारत का खाद्यान्न उत्पादन कितना रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ आठ दशमलव छः पाँच मिलियन, है ना, तीन सौ आठ दशमलव छः पाँच मिलियन टन। ठीक है, इसको याद याद रखना इम्पोर्टेंट है। ये फैक्ट्स रहते हैं जो हर साल चेंज होते रहते हैं। आगे क्वेश्चन में देखते हैं, आपको मैं जूम कर देता हूँ थोड़ी, आपको इसलिए और अच्छे से दिख जाए। पौधों की वृद्धि के लिए कितने पोषक तत्व होते हैं? पौधों की वृद्धि के लिए कितने पोषक तत्व होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले जो है सोलह माने जाते थे, अब बहुत सारी बुक में जो है सोलह भी लिखा हुआ है, पर एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने जो है निकल को भी जो है सत्रहवां तत्व कहा कि ये पौधों के लिए वृद्धि के लिए आवश्यक है। निकल है ना, एन आई इसको हम कहते हैं, निकल शॉर्ट फॉर्म इसका। निकल, निकल को भी अब उसमें मिला लिया गया है, इसलिए सोलह से अब सत्रह हो गए हैं, यहाँ पर बढ़ोतरी हो गई है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अगर दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखते हैं निम्नलिखित में से किसने पौधों में आवश्यक किसके किसने पौधों में निम्नलिखित में से किसने पौधों में आवश्यक पोषक तत्वों का सिद्धांत जो है प्रस्तुत किया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्नोन और स्टाउट ने जो है पौधों में आवश्यक खनिज तत्वों का सिद्धांत दिया। इन्होंने ही बताया कि पौधों में भी कुछ आवश्यक खनिज तत्व होते हैं, है ना। तो आगे देखते हैं, तेरहवा क्वेश्चन है ये, कौन सा आवश्यक पोषक तत्व नहीं है? कौन सा आवश्यक पोषक तत्व नहीं? नाइट्रोजन तो है भैया, इसका जो है प्राथमिक पोषक तत्व आपको बता दूं, प्राथमिक पोषक तत्व कौन कौन से हैं, है ना, प्राथमिक या प्राइमरी कह सकते हैं आप, ठीक है। एन पी के जो है प्राइमरी, प्राइमरी में आता है, सेकेंडरी में कौन से न्यूट्रिएंट्स आते हैं, तो सी ए एम जी एस है ना, calcium magnesium sulphur, C C A फिर से लिख के दिखा देता हूँ, प्राथमिक में यहाँ पे आप लिख लेना, इनको नोट कर लेना। एन पी के प्राथमिक पोषक तत्व है, प्राइमरी, सेकेंडरी द्वितीयक है ना, ये C A M G S, C A M G S जो है सेकेंडरी पोषक तत्व में आते हैं। बाकी जो सूक्ष्म पोषक तत्व है होते हैं, है ना, वो बाकी सब कैल्शियम है ना, ये सब सूक्ष्म तत्व में आ जाते हैं। सोलह ये छः हो गए, बाकी जो तत्व हैं वो सूक्ष्म तत्व कहलाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोडियम। सोडियम सूक्ष्म तत्व भी नहीं है, ये पौधों को बहुत ही कम मात्रा में या फिर कह लो नहीं, नहीं के बराबर काम आता है, इसलिए इसको हम कह देंगे कि यह पोषक तत्व जो है आवश्यक नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आगे देखते हैं, पौधों से, पौधे मिट्टी से नाइट्रोजन का अवशोषण किस रूप में करते हैं? पौधे है ना, पौधों से मिट्टी का नाइट्रोजन के रूप में किस प्रकार अवशोषण करते हैं? तो यहाँ ऑप्शन ए इसका नाइट्रेट जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद करना पड़ेगा फ्रेंड्स, जो मैं यहाँ पे समझाने की चीज़ रहती है आपको समझा देता हूँ, बाकी जो फैक्ट्स रहते हैं उनको तो आपको याद करना ही पड़ेगा। तो पौधों में जो है नाइट्रोजन किस प्रकार लेते हैं? तो नाइट्रेट के रूप में लेते हैं, ए इसका राइट आंसर है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकृत जीवाणु है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइजोबियम है ना, राइजोबियम कल्चर भी अपनाया जाता है। आगे देखते हैं, है ना। अच्छा फ्रेंड्स, मेरे को एक बताओ कि बीजोपचार में जो बीज उपचार जो किया जाता है, है ना, गन्ने में आपने बीज उपचार सुना होगा, गन्ने में बीज उपचार किस विधि या फिर किस जो है केमिकल द्वारा किया जाता है? एक बता देता हूँ, एक तो एरोटॉन के कारण होता है, एरोटॉन के, एरोटॉन से करते हैं गन्ने में। एक और जो है वो होता है दोस्तों, आप उसका नाम बताइए कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा कि गन्ने का बीज उपचार, बीज उपचार किससे करते हैं। आगे बढ़ते हैं, है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन में, यह जैविक खेती में शामिल नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं दोस्तों, जैविक खेती में शामिल नहीं है। क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ना है। कई बार क्या होता है, यहाँ पर जो स्टूडेंट हैं पढ़ लेते हैं जैविक खेती शामिल है, तो यहाँ पर जैव उर्वरक C B right on right answer हो जाएंगे, है ना, पर यहाँ पे नहीं है, जैविक खेती शामिल नहीं है। तो जैविक खेती शामिल किसमें नहीं है? तो यहाँ पर देखते हैं जैविक खेती में क्या होता है, रसायन रसायन का प्रयोग नहीं होता है, जितनी भी चीज़ रहती हैं सब प्राकृतिक या फिर बायो तरीके से बनाई जाती है ना, तो यहाँ पर रसायन का प्रयोग नहीं होता, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। रासायनिक उर्वरक का प्रयोग नहीं होता है जैविक खेती में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भारी खाद नहीं है? भारी खाद नहीं है, गोबर खाद की ऑप्शन बी कंपोस्ट की सी की डी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। सरसों खली जो है भारी खाद नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी हरी खाद की फसल है? अच्छा, यहाँ पर मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये वाला, वैसे तो अधिकतर दोस्तों को पता रहता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ढैंचा हो जाएगा। दोस्तों ये तो भारत में है, भारत में सबसे ज़्यादा ढैंचा ही उगाया जाता है हरित खाद की फसल में। अगर विश्व की बात करूं तो विश्व में जो है सनई उगाई जाती है ना, सनई। ये दोनों ही आईएमपी, सनई ढैंचा याद रखना है। सनई ढैंचा आपको हरी खाद की फसल में याद रखना है। अच्छा फ्रेंड्स, इसका सनई का जो है मुझे आप वैज्ञानिक नाम या फिर बॉटनिकल नेम कह सकते हैं, ये मुझे आप कमेंट करके बताइए कि इसका वैज्ञानिक नाम क्या है। कमेंट करने से क्या होता है, आपको आपका रिवीजन हो जाता है, जिससे आपकी तैयारी और भी ज़्यादा मजबूत हो जाती है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इनमें से कौन समन्वित पोषक तत्व का प्रबंधन प्रबंध नहीं है, है ना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, शाकनाशी, है ना। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बेहतर राइजोबियम राइजोबियल नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए पोषक तत्व है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फास्फोरस, है ना। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फास्फोरस। फास्फोरस जो है बेहतर नाइट्रोजन के लिए भी अच्छा होता है और बेहतर बीज, है ना, बीज अंकुरण के लिए भी जो है फास्फोरस की आवश्यकता होती है। अगर फास्फोरस नहीं हो तो बीज अंकुरण लगभग 80% जो है कम संभावना होती है कि बीज अंकुरित होगा। फास्फोरस रहता है तो ज़्यादा संभावना होती है बीज अंकुरण की। तो अगर आपसे पूछ ले क्वेश्चन में बीज अंकुरण के लिए सबसे महत्व देने वाला पोषक तत्व तो कौन सा है, तो फास्फोरस आएगा इसका राइट आंसर। तो इसका भी यहाँ पर फास्फोरस ही है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस राज्य में नहर सिंचाई के सबसे अधिक क्षेत्र है, है ना? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश, यूपी। यूपी के अभी जो है नहर में सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ होती है, किस क्षेत्र या किस राज्य में होती है? तो यहाँ पर यूपी आ जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप बताओ, इंडिया में सबसे ज़्यादा सिंचाई का स्रोत में से सबसे ज़्यादा किस सिंचाई के स्रोत से पानी या सिंचाई किया जाता है? तो आपको यहाँ कमेंट करके बताना है किस सिंचाई स्रोत से सबसे ज़्यादा इंडिया में सिंचाई की जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में जून 2018 में प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई परियोजना कौन सी है? तो मोहनपुरा प्रमुख परियोजना सिंचाई परियोजना जो है प्रधानमंत्री के द्वारा 2018 में राजगढ़ जिले में की गई थी। मध्य प्रदेश के एमपी के राजगढ़ जिले में प्रधानमंत्री योजना कौन सी? मोहनपुरा प्रमुख सिंचाई योजना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, खेतों में पाइपलाइनों और नलकूपों के माध्यम से पानी की आपूर्ति, पानी की आपूर्ति यानी कि क्या कह रहा है, ये खेत है, यहाँ पर नलकूप है और या फिर कुएं हैं, उनसे पानी यहाँ पर ले जाना क्या कहलाएगा, सिंचाई कहलाएगी, है ना। सिंचाई, खेत से पानी बाहर निकालना तो निकास कहलाता है, जल निकास कहलाता है, ड्रेनेज कहलाता है। पर यहाँ से जो है कृत्रिम रूप से खेत में पानी लाना क्या कहलाता है, एरिगेशन कहलाता है या सिंचाई कहलाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, B is the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखते हैं जिन फसलों को बहुत ही अधिक पानी की आवश्यकता होती है वे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप तो बहुत सारे बच्चे तो इसे अब आग बंद करके लगा सकते हैं, बहुत ही सरल क्वेश्चन है, 2022 का ये पेपर मैं सॉल्व करवा रहा हूँ आपको, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। चावल और गेहूं को सबसे ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। गन्ना, अगर गेहूं की जगह गन्ना आ जाए फ्रेंड्स तो गन्ना भी आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपके सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद जो है सीरीज चलेगी जिसमें आपको मैं पीसीएमबी जो है पीसीएमबी, बहुत सारे यूट्यूबर पीसीएमबी को नहीं कराते हैं, एग्रीकल्चर बस कराते हैं। बाकी मैं आपको यहाँ पर पीसीएमबी, एजी सब कराऊंगा जिससे आपकी पूरी तरह से मजबूत तैयारी हो जाए। तो ये चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना और वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर देना, इससे क्या है मुझे भी मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। तो देखते हैं जिन फसलों को सबसे है ना अधिक पानी की आवश्यकता है, इसका राइट आंसर मैंने बता दिया, चावल और गेहूं। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर परियोजना किस राज्य को लाभान्वित है ना, किस राज्य को लाभ हुआ? इंदिरा गांधी नहर परियोजना से किस राज्य को लाभ हुआ? तो सबसे यहाँ पे लाभ तो बहुत सारे राज्यों को हुआ, यहाँ पर क्वेश्चन का आशय है कि सबसे ज्यादा किस राज्य को लाभ हुआ इंदिरा गांधी नहर परियोजना से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, है ना, राजस्थान को जो है सबसे ज्यादा लाभ हुआ। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।